कश्मीर में पिछले दिनों में कई आतंकी हमले हुए, लेकिन कश्मीर से अभी भी आतंकी हमलों का खतरा पूरी तरह से टला नहीं है। आतंकी अमरनाथ यात्रा, इलेक्शन और पीएम मोदी के राज्य के दौरे में बड़ी घटना को अंजाम देने के फिराक में है। पीएम नरेंद्र मोदी के Jammu Kashmir दौरे और अमरनाथ यात्रा के मद्देनजर केंद्रीय एजेंसियां, सुरक्षा बल और स्थानीय प्रशासन सुरक्षा उपाय सुनिश्चित करने पर लगातार ध्यान दे रहा है। देखिए, कश्मीर में आतंकी समूह की तरफ से बढ़ते खतरे और संभावित हमलों के संकेत देने वाली खुफिया सूचना के बाद सुरक्षा के तमाम उपाय किए जा रहे हैं। अमरनाथ यात्रा खत्म होने के बाद हालात का जायजा लेने के बाद होने वाले विधानसभा चुनाव के नजरिए से भी ये सुरक्षा बहुत जरूरी है। देखिए, रविवार को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में सुरक्षा समीक्षा बैठक होने वाली है और सूत्र तो ये भी मानते हैं कि Jammu Kashmir में होने वाले कार्यक्रम के लिए अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती की संभावना पूरी है। इस महीने की शुरुआत में ही अमरनाथ यात्रा के लिए रानीखेत, गुवाहाटी, पटना और लखनऊ के साथ साथ अन्य जगहों से सुरक्षा बलों को Jammu Kashmir भेजा गया था। साथ ही ये भी बताया जा रहा है कि केंद्रीय पुलिस बल पहले से ही Jammu Kashmir में तैनात है, लेकिन हाल ही में हुए हमलों के बाद वरिष्ठ अधिकारी और अधिक सुरक्षा बलों की जरूरत काफी ज्यादा वहां पर महसूस हो रहा है। सूत्र ये भी बता रहे हैं कि जम्मू पर विशेष ध्यान दिया जाएगा, इसीलिए वहां पर सुरक्षा बलों को आवाजाही के लिए और ज्यादा बुलेट प्रूफ गाड़ियां जो है वो वहां पर मिलेंगी। देखिए, स्थानीय पुलिस की सहायता के लिए Jammu Kashmir में तैनात सीआरपीएफ जम्मू में विशेष आतंकवादी विरोधी रैपिड एक्शन टीमों का उपयोग भी किया जा सकता है। साथ ही ऑपरेशन की निगरानी कर रहे एक बड़े अधिकारी ने न्यूज़ 18 से खास बातचीत की। उन्होंने बताया, विभिन्न आतंकी समूहों से कथित तौर पर धमकी भरे संदेश अब विभिन्न सोशल मीडिया समूहों में दोगुने हो चुके हैं, यानी कि पहले जितने दिए जा रहे थे उससे कई गुना ये धमकी भरे ईमेल बढ़ चुके हैं। केंद्रीय खुफिया एजेंसियों ने इनपुट जनरेशन की निगरानी के लिए एक वरिष्ठ अधिकारी को तैनात किया है, जिन्होंने हाल ही में Jammu Kashmir का दौरा किया था। इतना ही नहीं, एक वरिष्ठ सरकारी अधिकारी उन्होंने ये भी बताया कि 9 जून को रियासी हमले के बाद से हम लगभग दोगुनी संख्या में इनपुट देख रहे हैं, जिसमें एक बस में 9 नागरिक मारे गए थे। सुरक्षा बल आतंकवादियों के छिपे होने का संदेश देने वाले इनपुट पर कार्रवाई के लिए खुफिया एजेंसियों के साथ लगातार काम कर रहे हैं। इतना ही नहीं, बैठकें लगातार चल रही हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने Jammu Kashmir में सुरक्षा हालात और अमरनाथ यात्रा की तैयारी की समीक्षा के लिए 16 जून यानी कि कल नॉर्थ ब्लॉक में बैठक बुलाने का आदेश दिया है। बैठक में Jammu Kashmir के उपराज्यपाल, एनएसए, केंद्रीय गृह सचिव, सेना, पुलिस, Jammu Kashmir प्रशासन और गृह मंत्रालय के वरिष्ठ अधिकारी शामिल होंगे। देखिए, याद कीजिए, Jammu Kashmir में बहत्तर घंटे के भीतर तीन अब तक आतंकी हमले हुए हैं। मंगलवार की शाम को आतंकियों ने अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास एक गांव में हमला किया, जिसमें नागरिक घायल हो गए। हालांकि इसके बाद तलाशी अभियान के दौरान ये बताया जा रहा है कि एक आतंकवादी की मौत हो गई, जबकि दूसरे छिपे हुए आतंकियों को बाहर निकालने के प्रयास लगातार किए जा रहे हैं, जिसके बारे में अब ये माना जा रहा है कि वो सीमा पार से घुसपैठ कर यहां पर घुस चुके हैं।
आतंकवादियों ने रविवार को याद कीजिए रियासी के शिवखोरी मंदिर से कटरा जा रहे तीर्थयात्रियों के एक बस पर हमला किया। गोलीबारी के कारण बस गहरी खाई में जा गिरी, जिसमें 9 लोगों की मौत हो गई और 41 लोग घायल हुए।